हेलो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए बड़े के गोश्त की रेसिपी। मैंने बनाया बड़े के गोश्त का कोरमा जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये सालन में। आप सब भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं इस रेसिपी के लिए हमें क्या क्या चाहिए। यहाँ पे हमने तीन बड़े साइज़ प्याज को कट करके रख लिया है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे प्याज रख दिया। अब यहाँ पे हमने कुछ गरम मसाले लिए हैं, जैसे कि मैंने चार लाल मिर्च, लहसुन की कलियाँ मैंने ली है, थोड़ी सी धनिया ली है मैंने, और यहाँ पे हमने लिया है ये जौत्री, कुछ काली मिर्च के दाने हैं, तीन हमने लौंग लिया है और दो हमने बड़ी इलायची ली है। अब यहाँ पे हमने एक चम्मच भर के जीरा लिया है, कुछ मूंगफली के दाने, चार टुकड़े मैंने अदरक का लिया है। मूंगफली के दाने से इसका सालन जो है बहुत ही ज़्यादा थिक और टेस्टी बनता है। तो ये हो गए गरम मसाले। और यहाँ पे हमने लिया है ये बड़े का गोश्त, इसे भी हम साइड में रख देते हैं। अब जितने भी मैंने मसाले आपको दिखाए, इसका ना हमें जो है पीस के पेस्ट बना लेना है। तो ऐसे ही करके हमें इसका जो है पेस्ट बना के रेडी कर लेना है। मैंने सारे मसाले का पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। तो चलिए हमें आगे क्या करना है। यहाँ पे हमने एक कुकर लिया है तो हम इसे कुकर में बनाएँगे। तो जितने भी मैंने मसाले के पेस्ट बनाए हैं ना, सभी को हमें डाल देना है कुकर में। अब जितने भी हमने गोश्त लिए हैं, सारे गोश्त को हमें डाल देना है कुकर के अंदर मसाले के साथ में। मैं इसे बना रही हूँ कच्चे मसाले के साथ में, इससे भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आप सब भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। यहाँ पे हमने आधा चम्मच काश्मीरी मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया। अब जितने भी हमने प्याज को कट करके रखा था, सारी प्याज हमें इसमें कच्चा ही डाल देना है। इससे भी इसका सालन बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। दो तेज पत्ता डालेंगे, एक टुकड़ा दालचीनी का, दो छोटी इलायची, एक पिंच जो है चकली फूल का। टेस्ट के हिसाब से हमें इसमें नमक डाल देना है। इसके बाद हमें इसमें डाल देना है ये तेल, हमने बड़े चम्मच से लेना है। दो चम्मच भर के हमें इसमें सरसों का तेल डाल देना है। तो इससे भी जो है इसका जो मैं कोरमा बना रही हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये इस तरीके से। तो हमें सारी चीज़ों को इसमें कच्चा ही डाल देना है। हमने इसमें दो चम्मच भर के तेल डाल दिया है बड़े चम्मच। बस अब करना क्या है, सारी चीज़ों को बढ़िया से हमें चम्मच से जो है मिला देना है। जो हमने जो जो चीज़ें इसमें डाली हैं वो जो है अच्छे से मिल जानी चाहिए। कुकर में पकाने से क्या होगा कि ये बहुत ही जल्दी बनके रेडी हो जाता है और इसका जो सालन है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और ये जो मैंने बड़े का गोश्त लिया है इसे भी पकने में टाइम लगता है, तो कुकर में ये बहुत ही आसानी से जल्दी से पक के रेडी हो जाता है।
तो हमें इसमें कुकर में ही बनाना है, बस सारी चीज़ों को हमें एकदम बढ़िया से मिला देना है। कच्ची चीज़ें डाल के हम इस तरह से पकाएँगे तो इसका सालन बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनेगा। अब करना क्या है, वही मसाले वाले बाउल में हमें थोड़ा सा पानी लेके इसमें डाल देना है। बस अभी इसमें हमें पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे हम चढ़ा देंगे गैस पे। अब गैस पे चढ़ाने के बाद हमें इसमें कम से कम चार सीटी लगा लेना है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। ऐसे ही करके ना हमें कुकर में पूरे चार सीटी लगा लेना है। चार सीटी लगने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी। तो इसमें पूरे चार सीटी लग चुके हैं। तो चलिए हम इसे एक बार जो है चेक कर लेते हैं। तो हम कुकर का ढक्कन खोलेंगे। बस एक चम्मच से हमें इसे चलाना है। अभी ये बनके तैयार नहीं हुआ है तो हमें करना क्या है, गैस को हम फिर से ऑन कर देंगे और इसे हमें भूनते हुए पकाना है जब तक मसाला जो है वो अपना तेल ना छोड़ दे। इस बात का भी ध्यान रखना है कि जितना हम मसाले को भूनेंगे, जितना अच्छा लो फ्लेम पे, उतना ही अच्छा हमारा सालन उतना ही टेस्टी बनके तैयार होगा। तो बस लो फ्लेम पे हमने इसको जो है भून लेना है। यहाँ पे हमने तीन हरी मिर्च डाल दी है और इसे भूनते हुए हमने इस तरह से भून के तैयार कर लिया है। और मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए मसाले ने तेल बिल्कुल जो है छोड़ दिया है। ये बहुत ही अच्छे तरीके से भून के रेडी हो गया है। बस इसी तरीके से हमें इसे भून के रेडी कर लेना है। अब यहाँ पे हमें इसमें पानी ऐड कर देना है। जितना आपको इसमें सालन बनाना हो उसी हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। एक या डेढ़ गिलास, मैंने एक गिलास इसमें पानी जो है डाल दिया है। और इस तरह से ये बहुत ही ज़्यादा थिक भी है। मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दूंगी। आपको जितना सालन बनाना है उतना आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। बस कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसमें हम दो सीटी और लगा देंगे ताकि ये बढ़िया से पक जाए। और दो सीटी लगाने के बाद मैं इसे ठंडा करके फिर से खोल रही हूँ। फिर से हमें इसे चेक करना है। ये गोश्त तो जो है बहुत ही अच्छे से पक गया होगा। तो हमें इसमें धनिया की पत्तियाँ डाल देना है। और ये रेसिपी जो है कुकर में छः से सात सीटी में बहुत ही इजीली आसानी से पक के रेडी हो जाती है। तो आप इसका सालन भी देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बना है। आप इसे चावल या फिर नान के साथ में गर्मा गर्म सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। इस रेसिपी को आप सब भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो ये हमारा बड़े का गोश्त सालन बनके तैयार है। तो चलिए मैं आपको इसे निकाल के दिखाती हूँ।
और ये देखिए, बड़े का गोश्त सालन में बनके तैयार हो गया है, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। आप सब भी इसे एक बार बनाइए, नान या फिर रोटी के साथ में गर्मा गर्म सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा ये लाजवाब बना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा कि ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी। और मेरे वीडियोस को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ में ज़रूर शेयर करना। तो फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। Thank you.